गाड के एक्षेण देखना है ड्राइवर को एक्षेण देखना है बड़ेया इस्टेशन में वह आठ है ही नहीं तो रर्कियों लगा है तो फाइनली मेरिट नहीं होगा मेरा वो दुख्की बात है और मास्टर हंडेड और टेन परसेंड बनना है तो अपना मुबाइल निका करमचारी हैं और ये 5 साल से जॉब कर रहे हैं तो आज हम जानेंगे कि इन्हों ने 5 साल में यानि क्या पूर्मोसन पा लिया है और सेलरी क्या बढ़तरी हो गई है और इनको क्या-क्या सुबधाय अभी मिल रही है इसके साथ हम एभी जानेंगे कि इनका काम क्या है किस तरह आज की वीडियो हम सुरू करते हैं सबसे पहले आप अपना परिश्या बता दीजिए मैं नागेंदर कुमार ब्यार करने वाला हूं और पॉइंट्समें में यह आता है मैनली टो तरह के काम होते हैं एक होता है All Right Exchange करना दूसरी होता है संटिंग करना happily एक एकसेंग में क्या होता है कि यहानी जा करना जब गाड़ी जाती है उसमें गाड़ी में सारे सीचको तो देखने पड़ता है जैसे कि उसे गाड के एक्षेन देखना है ड्राइवर को एक्षेन देखना है गाड़ी सेफली मोड में जा रहा है वह देखना है कहीं बैगन ओपेन है वह देखना है यह फ्लैट टार तो नहीं है ना कहीं गाड़ी बर्निंग तो नहीं हो रही है यह बात करते हैं इसके बाद 4 पाईप करते हैं करने के बाद घ्रार आगे गाड़ी बढळाता है इसके बाद दुसरा film ना बह स aparece करना है इसके बाद हो ऐसे बाद बॉमेंट होता है वो दोनों गाड़ी को मुमेंट होता है इसके बाद फर्स्ट के पावर सिकंड में सिकंड का पावर फर्स्ट में अटेच कर दिया जाता है साइद आपको समझ में नहीं आया होगा किसी दिन में इनका लाइब वीडियो दिखाऊंगा और किस तरह से काम करते हैं सभी कुछ मैं उस वीडियो में लाइब दिखाऊंगा अभी क्रोणा का संगमन है इसलिए वो नहीं दिखा सकता हूँ जो बताए हैं फिलहालोसिस आप लोग काम चलाइये और आगे जानते हैं आपका टाइम कितना अता है इसे ड्यूटी टाइम होता है कि छोटे अश्टेशन में ट्वेल आवर का रोस्टर होता है विकली फाइब डेज होता है जिसमें साठ गंटा का रोस्टर होते हैं सथान भाषा में किस वाइघ को चाहां हसाड़ सथा घंटे करना पड़ता है दिएस किससे भाइड़न करता हूँ यह जहां ओपने मिला है लेकि जाहां वड़े-बड़ेस्टेशन हाझ जहां एबलेबल खौर्टर होता है मिलते हैं आपके स्पर्स बीदा नहीं है छोटा से सद्स बने हैं इसलिए इनको सबस्दा नहीं मिला आप अचा रिक्वेस्ट लिए बताई है और कोड़ अब आगे जानते हैं दोस्तों कि सब कोई बोलता है कि मैं भी बोलता हूं कि पॉइंट्स मैं बहुत ज्यादा प्रमोशन होता है यानि उसमें आप लडीशी एग्जाम देके प्रमोट हो सकते हैं इस सरा बन सकते हैं तो यह हम इंसे पूछते हैं विशिता विश्ट्व में लिष्ट फाइव जानते हैं अब तक अवर सकते हैं इसके बाद फाइव व्हुर्ण वह उसमें हुआ उनीसवी एक्जाम भर्षकते हैं एक्जाब लिखा एक्जाम भी लिखा एक्जाम लिखा टेक्टी मेंस और साइको को फार्ड को क्वालिफाइब इस वार्ड फार्नली मेरिट नहीं हुगा दुख्की बात है दुख्की बात है कि आपका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया प्रयास जारी है और मेनत में लगे हुए अब इसके बाद भी एसम के एक्जाम होने वाला है जो आया है 25 परसेंटेज मैट्रिक वेसिस इसके पहले हुआ था से देखिए अभी पांच साल सर् परते में इन्होंने एक बार लडिशी का फॉर्म भरा है जिसमें इनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया एक दुख्की बात है ठीक कोई बात नहीं आगे इनका प्रयास है कि और आगे भी प्रयास करते रहेंगे तो आगे इसमें यह क्या है कि जो ऑपरेटिंग सब्सक्राइब कर लेते हैं उसमें सब कुछ मालूम चल जाएगा क्या इनका सेलरी बढ़ गया है तो अपना मुबाइल निका लिए इनका अर्निंग जो अप्रिल महिने का है वह अर्निंग मैं आपको बता रहा हूं इनका बेसिक पे अभी 2100 है उसके सब्सक्राइब करते हैं इसलिए इनको 188 रुपया मिलता है उसके बाद टांसपोर्ट एक हजार तीरपन रुपया उसके बाद नाइट डूटी अलाउंस 370 क्यों इतना कम है नाइट कम किये थे नहीं थे डूटी में नाइट में नहीं थे छुट्टी में गय थे लेकि इनका अलगबग आपका महिना में नाइट कितना बन जाता है लेकिन जिस दिन आप खर जाईएगा उस दिन तो नहीं रहेगा अब तो यह हुगा क्या क्या हुगा देख लेते हैं इनका एक रेलवे एंप्लोई इंसुरेंस में 30 रुपया डिड़क्शन हुआ है उसके बाद 2910 रुपया में से आप 2699 रुपय निकाल दीजिए कितना हुआ तो नेट पेन का 35211 रुपयार आए आपको मेरे सामने एक पेसलिप दिखाई देरा होगा वो पेसलिप आप इनका पढ़ सकते हैं रोक कि इस वीडियो को आप पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं यह रहा इनक दाने मा तोस्तो